नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका अपना चेनल प्रेणेंसी हिल्थ में दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूँ प्रेणेंट महिला को मीट खाना चाहिए या नहीं तो मेरे चेनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दिजिए क्योंकि प्रेणेंसी और हिल्थ से रिल रखना चाहिए मा और बच्चे का स्वास्त गर्वती के खान पान पर ही निरभर करती है इसमें थोरी सीकलत खान पान आपके और खास कर गर्व में पल रहे सिसु के लिए काफी नुकसान दे हो सकता है दोस्तो गर्वती महिला बहुत ज़्यादा टेंसन में रहती है कि मुझे क्या खाना चाहिए क्या नहीं उसमें से एक है मांस अक्सर महिला सोचती है कि मांस खाना चाहिए या नहीं दोस्तो गर्वती महिला को देशे अंडे का सेवन जरूर करना चाहिए देशे अंडे में भरपूर मातला में प्रोटिन होता है जो सिसू के पुर्ण विकास में मदद करता है लेकिन दोस्तों अंडा सिर्फ उबला हुआ या अच्छी तरह से पका हुआ खाना चाहिए इससे सिसू के मस्तिस का अच्छी विकास होता है कच्चे अंडे को बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए, कच्चे अंडा आपको और सिसु दोनों को नुक्सान पहुचा सकता है दोस्तों मीट खाना करवती महिला के लिए काफ़े फायदे मंद होता है इससे आईरन, केलसियम, विटामिन्स और अन्य पोशकतत्व होते हैं जो प्रेगनेंट महिला और भुरून के लिए जरुड़ी पोशकतत्व की कमी को पूरा करता है लेकिन दोस्तों गरवती महिला को मटन कम मातरा में खाना चाहिए और पांचवे महिने के बाध से खाना चाहिए सबसे इंपोर्टन बात ज्यादा मासाले दार वुओ तिखा नं खायें दोस्तो प्रिनेंसी में अक्सर गैस की समस्या होती है इसलिए काम मात्रा में मीट का सेवन करना चाहिए तो दोस्तो उम्मिद करता हूँ यह वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा तो प्लीज चैनल को सबस्काइब करके बेल आइकन दवा दिजे और लाइक तो कर ही दिजेगा दोस्त वह सहियों को वाटसेप फेस्बुक पर सेर कर दिजे वीडियो देखने के लिए आपका ब